इस वीडियो में हम वाइरसिस की स्टेडी करने जा रहे हैं। इस वाइरसिस की बैक्टिरिया को इंफेक्ट कर सकते हैं। इस वाइरसिस सेल्स से नहीं बने होते हैं। वास्ताव में वो लिविंग यानी सजीव भी नहीं होते हैं। वाइरसिस लिविंग नहीं होते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि कुछ खास स्पेसीज के अलावा भी दूसरे कई तरह की वाइरस होते हैं। इंफ्लुएंजा और इच आईवी का एड्स कुछ कॉमन बाइरस हैं। तो अगर वाइरसिस लिविंग नहीं होते तो हमें इंफेक्ट कैसे करते हैं। वाइरसिस पैरसाइट्स यानि परजीवी होते हैं जो दूसरी लिविंग सेल्स में खुद को रिप्रोड्यूस करते हैं। वाइरसिस होस्ट जेनेटिक मशिनरी को हाइजेक करके वाइरल जेनेटिक मेटिरियल को रिप्रोड्यूस करते हैं। वाइरस पार्टिकल्स की मात्रा ज्यादा होने से होस्ट सेल की डेथ हो जाती है जिससे वाइरल पार्टिकल्स रिलीज होते हैं जो दूसरी सेल को इंफेक्ट करते हैं। रिलीजट वाइरल पार्टिकल्स दूसरे लोगों को भी इंफेक्ट कर सकते हैं। वास्तव में वाइ जैसी वीमारिया वाईरस के कारण होती हैं। हमारे इम्यून सिस्टम यानि प्रतिरक्षा तंतर के मजबूत होने के कारण वाईरस हम पे अटेक नहीं कर पाते। इम्यून सिस्टम वाईरस को ट्रेस करके उससे सेल में घुसने से पहले ही डेस्ट्रॉय कर देता है। स्पैनिश फ्लू वाइरस के कारण दुनिया भर में 50 मिलियन मौत हुई थी। साइंटिस्ट्स ने बहुत से वाइरस के अगेंस्ट वैक्सिनेशन्स डेवलप किये हैं। वैक्सिनेशन के कारण ही स्मॉल पॉक्स यानी चेचक जैसे वाइरस पूरी तरह से खत्म हो चुके हैं। एंटिवाइरल ड्रग का इस्तिमाल इच आईवी से इंफेक्टिड ऑब्जेक्ट को हमेशा के लिए करना पड़ता है। तो इस वीडियो में हमने वाइरसिस के बारे में जाना ये सिंपल ऑर्गनिजम होते हैं जो हमारी बॉडी को बुरी तरह इंफेक्ट कर सकते हैं।